फर्स्ट गेर मोविंग ट्राफिक और पूरा कलच रिलीज दोस्तो आज बहुत ज़्यादा ट्राफिक लगा हुआ है काफी मैं थक भी चुका हूँ गाड़ी चला चला के क्योंकि काफी देर से गाड़ी चला रहा हूँ करीब तीन से चार घंटा हो गया तो दोस्तो ये जो लेफ्ट साइड का पैर है काफी दर्द कर रहा है क्योंकि दोस्तो काफी समय ट्राफिक में कलच को पकड़के गाड़ी चलाना बहुत ही भारी लगता है तो मैं इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक आजमाने वाला हूँ आप देख सकते हो जब मैं ठक जाता हूँ तो यही ट्रिक आजमाता हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है तो देखे जैसे ही अब मेरी गाड़ी आगे बढ़ती है तो मैं किस तरह से गाड़ी को आगे बढ़ाऊँगा कलच का कंट्रोलिंग आपको दिखाऊँगा आप देख सकते हो दोस्तों की ट्राफिक तो लगा ही है बहुत दूर तक इसमें कोई दोराय नहीं है तो मैं कैसे गाड़ी चला रहा हूँ अभी देखिए जैसे गाड़ी आगे बढ़ेगी अब मैं अपने गाड़ी का कलच कैसे कंट्रोल करता हूँ गाड़ी मेरी फर्स्ट गेर में है दोस्तों थोड़ा सा मेरे पैर को भी आराम मिल रहा है कलच को मैं छोड़ दिया हूँ गाड़ी जब तक चलेगी चलेगी देखिए आप देख सकते हो फर्स्ट गेर में है अब रोकने वाला हूँ गाड़ी को तो कलच ब्रेक दबा लूँगा अब जैसे ही वापस फिर आगे बढ़े ही गाड़ी वैसे ही मैं फिर पूरा कलच छोड़ दूँगा दोस्तों ये ट्रिक आप सिर्फ moving traffic में कर सकते हैं बहुत जादा jam है तो नहीं कर सकते हैं अगर moving traffic जैसे देखिए अभी धीधरी गाड़ी चल रही है तो आप इस तरह से अपने पयर को थोड़ा आराम दे सकते हैं relax से दे सकते हैं और अच्छे से गाड़ी चला सकते हैं मोविंग ट्राफिक है दोस्तों देखे मैं कलच पर से पर हटाता हूँ तो थोड़ा सा आराम मिल रहा है मेरे इस पैर को एकदम आराम से मैं साइड में रखा हूँ अब रुखने वाला है तो मैं कलच अब ब्रेक करके रोक लूँगा अब गाड़ी चलेगी जैसे ही चलेगी दोस्तों मैं अनुमाल लगाऊँगा कि यह गाड़ी लंबे समय तक चलने वाली है कि रुकने वाली है जैसे ही लंबे समय तक चलेगी मैं थोड़े समय के लिए कलच पर से पर हटा लेता हूँ फिर वापस रख देता हूँ तो आपको ये ट्रिक कैसा लगा अगर आपको अच्छा लग रहा हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक तो बनता है अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आये हुए हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर देना क्योंकि दोस्तों आपको इस चैनल पर ड्रैविंग से रिलेटेड ही वीडियो मिलता है और मिलता रहेगा फर्स्ट गेर, मोविंग ट्राफिक और पूरा कलच रिलीज आपको यह कैसा लगा मेरा ट्रिक अगर आपके घुटनों में दर्द होता हो दोस्तों तो आप भी कमेंट में जरू लिखना और इस ट्रिक को आज माना